Hello student, how are you. आज हम लोग क्लास नाइन mathematics का पहला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आप लोग क्लास एट से क्लास नाइन में आए हैं, लेकिन एक चीज़ आप समझ लीजिए, क्लास एट से क्लास नाइन का mathematics काफ़ी आसान होता है, बस आपको कुछ बेसिक चीज़ों का पता होना चाहिए। क्लास नाइन mathematics पहला चैप्टर number system है। number system हम लोग बचपन से ही पढ़ते हैं, गिनती। number system मतलब संख्या पद्धति या गिनती। ओके, सबसे पहले हम थोड़ा सा पीछे के कुछ डेफिनेशन जो आप सिक्स सेवन एट में पढ़ चुके हैं उसको रिवाइज करेंगे। आप लोग देखते होंगे जितने भी जब दौड़ होता है तो जो बड़े खिलाड़ी होते हैं वो दो कदम पीछे जा कर के फिर दौड़ते हैं, जिससे उनका स्पीड बना रहे। ओके, तो इसी तरह से हम लोग भी क्लास नाइन के मेन टॉपिक पर आने से पहले कुछ डेफिनेशन दोहराएंगे। जैसे number system, natural system, natural number, natural number के बारे में आप लोग पहले से ही जानते हैं, ठीक है। Number which are started from one, one से नंबर स्टार्ट होता है, एंड नेचुरल नंबर को एन से दिखाते हैं। स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर वन होता है और ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर की कोई लिमिट नहीं होती है, और जिस चीज़ की कोई लिमिट नहीं होती है उसको मैथ के लैंग्वेज में इन्फिनिटी कहते हैं, जिसको कि हिंदी में अनंत कहते हैं। मतलब कि कोई भी, जैसे हम कहेंगे सौ तो कोई कह देगा वन हंड्रेड वन हंड्रेड, तो वो उससे बड़ी नेचुरल नंबर हो गई। तो natural number, greatest natural number का कोई लिमिट नहीं है। उसी तरह से होल नंबर के बारे में आप पहले से जान रहे हैं। Number which started from zero, या इसकी डेफिनेशन, ठीक है, जीरो से जो स्टार्ट हो वो होल नंबर है। होल नंबर को डब्लू से दिखाते हैं। कुछ लोग इसकी डेफिनेशन ऐसे भी लिखते हैं, natural number included with zero is known as whole number. Integers, the collection of all whole number, natural number included with zero and negative of all whole number is called integer. Integer को आई या जेड से दिखाते हैं। इंटीजर में न तो स्मॉलेस्ट की कोई लिमिट है और न तो ग्रेटेस्ट की कोई लिमिट है। ओके, तो स्टूडेंट इंटीजर के बाद हमारा जो पहला टॉपिक आता है रेशनल नंबर।
A number is called rational number if it can be written in the form of P by Q. Rational number, rational मतलब होता है रेशियो से बना हुआ है। फ्रैक्शन आप पहले ही पढ़ चुके हैं या क्लास एट में भी रेशनल नंबर नामक चैप्टर है। तो क्लास नाइन का mathematics क्लास एट के mathematics से काफ़ी आसान है। A number R is called a rational number if it can be written in the form of P by Q. यहाँ आपको एक चीज़ समझना है कि आर या P by Q, P Q ये कोई स्पेशल नहीं है। कोई बच्चा ऐसे भी कह सकता है a number P is called rational number which is can express by in the form of A by Q. तो आप उसके सिस्टम को समझिए, किसी दो इंटीजर के रेशियो को रेशनल नंबर कहते हैं। शर्त है एक कि डिनोमिनेटर क्यू जीरो नहीं होना चाहिए, डिनोमिनेटर क्यू जीरो नहीं होना चाहिए। Irrational number, a number S is called an irrational number if it cannot be written in the form of p by q where q not is equal to 0. Okay, तो रेशनल का अपोजिट इरेशनल नंबर। अगर कोई नंबर रेशनल नहीं है तो irrational number. Irrational number means ratio of two integers. Equivalent rational number, जैसे मान लो यहाँ एग्जांपल दिया है वन अपान टू को हम लोग टू, टू अपान फोर भी लिख सकते हैं, टेन अपान ट्वेंटी भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से किसी भी फ्रैक्शन या किसी भी रेशनल नंबर के हम लोग इनफाइनाइट इक्विवेलेंट रेशनल नंबर लिख सकते हैं। रियल नंबर, रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर के कलेक्शन को रियल नंबर कहते हैं। The collection of all rational number and irrational number together make up what we call the collection of real number. मतलब रेशनल और इरेशनल नंबर के कलेक्शन को रियल नंबर कहते हैं। इसको कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। जो नाइन्थ का टॉपिक शुरू होता है rational number between two rational number. एक बार फिर रेशनल नंबर की डेफिनेशन आपके सामने है। Rational number are numbers which can be express in the form of P by Q where Q not equal to zero. अब मान लो रेशनल नंबर इंसर्ट करना है तो आपको पहले बता दें किसी भी दो रेशनल नंबर के बीच में इनफाइनाइट रेशनल या इनफाइनाइट इरेशनल नंबर होते हैं। रेशनल नंबर या इरेशनल नंबर निकालने के कई तरीके हैं, आपको कोई एक तरीके पे या दो तरीके पे अपना कॉन्फिडेंस करना है। We can insert infinitely many rational number between any two rational number. This property of rational number is known as dense property. अब फार-, मतलब फार्मूला आपको पता होना चाहिए। Find one rational number between two rational number. तो अगर एक्स और वाई दो नंबर हैं, उनके बीच एक रेशनल नंबर निकालना है तो एक्स प्लस वाई को प्लस करके टू से डिवाइड कर देते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं एक्सरसाइज 1.1 पर।
काफ़ी सिंपल एक्सरसाइज है, शुरुआत में काफ़ी अच्छा दिया, आपको बार बार फील होगा कि क्लास नाइन का mathematics क्लास एट के mathematics से काफ़ी आसान है। आप अगर थोड़ा सा भी मेहनत करेंगे सिस्टम से तो आप 95 परसेंट मार्क्स आसानी से गेन कर सकते हैं। Is zero a rational number? पहला क्वेश्चन है, क्या जीरो रेशनल नंबर है? अगर है तो उसको पी बाई क्यू के रूप में लिख कर दिखाइए। तो yes, zero is a rational number, no problem, zero rational number है। जीरो आपका rational number, whole number, integer सब में है, बस नेचुरल नंबर में नहीं आएगा। अब इसको क्या करेंगे, अब मान लो जीरो है तो जीरो अपान वन भी जीरो ही होता है, तो कोई भी चीज़ लिख दो, zero upon one, zero upon two, zero upon hundred, zero upon two thousand, zero upon, बस जीरो अपान जीरो मत लिखना भाई, जीरो अपान जीरो लिखोगे तो नंबर नहीं पाओगे। तो zero upon two hundred, five thousand something. Question number two, find the rational number between three and four. अभी जैसे हमने बताया किसी भी दो रेशनल नंबर के बीच इनफाइनाइट रेशनल नंबर होते हैं। अब यहाँ पर हमको सिक्स रेशनल नंबर निकालने हैं, तो हम लोग देख रहे हैं थ्री और फिर थ्री और फोर के बीच में कोई रेशनल नंबर है ही नहीं। रेशनल नंबर तो बहुत है, लेकिन थ्री और फोर के बीच में कोई नेचुरल या होल नंबर नहीं है। तो हम यहाँ कॉमन सेंस लगाएंगे, हमको सिक्स नंबर चाहिए तो हम थ्री और फोर में सेवन से मल्टीप्लाई करवा देंगे और सेवन से डिवाइड करवा देंगे। तो थ्री हो जाएगा ट्वेंटी वन अपान सेवन और फोर हो जाएगा twenty eight upon seven. Okay, अब इनके बीच के नंबर लिख लो आप। यहाँ पर इन्होंने एट से मल्टीप्लाई करवाए हैं, तो एट का मल्टीप्लाई करवाए कोई बात नहीं है। सिक्स नंबर चाहिए तो एट का भी करवा सकते हैं, सेवन का भी करवा सकते हैं। इन्होंने एट का करवाया तो थ्री एट या twenty four, twenty four upon eight और एट फोर या थर्टी टू, तो ट्वेंटी फोर अपान एट और थर्टी टू अपान एट के बीच में सिक्स नंबर लिख दीजिए, तो twenty five upon eight, twenty six upon eight, तो इस तरह से हो गया। Find five rational number between three upon five and four upon five. यहाँ भी वही तरीका लगाया गया है, denominator three upon five, four upon five का सेम ही है। अगर आपका डिनोमिनेटर सेम नहीं रहेगा किसी क्वेश्चन में तो आप पहले एलसीएम लेकर के डिनोमिनेटर सेम करके फिर सोचिएगा कि इसमें कितने नंबर का मल्टीप्लाई करना है। ये कोई फिक्स नहीं है, यहाँ पर आपको अपना कॉमन सेंस लगाना है कि हम कितना कम नंबर का मल्टीप्लाई करें कि न्यूमरेटर के बीच में उतने का डिफरेंस पैदा हो जाए जो क्वेश्चन में दिया गया है। जैसे थ्री और फोर के बीच में कोई नेचुरल नंबर नहीं आ रहा है और हमें फाइव चाहिए, तो इन्होंने सिक्स का यूज किया है। किसका यूज किया है? सिक्स।
तो multiplied by six in numerator and denominator दोनों में कर दिए तो हमारा थ्री बाई फाइव चेंज हो गया एट्टीन बाई थर्टी और फोर बाई फाइव चेक हो चेंज हो गया ट्वेंटी फोर बाई थर्टी और इनके बीच फाइव रेशनल नंबर आराम से इन्होंने लिख दिया nineteen upon thirty, twenty upon thirty. तो इस तरह से हो जाता है। इसके एक दो मेथड और हैं, लेकिन ये मेथड डिनोमिनेटर इक्वल करके किसी नंबर का मल्टीप्लाई करवाना ऊपर नीचे, ये सबसे सिंपल मेथड है रेशनल नंबर फाइंड करने का। Question number four, state whether the following statement are true और फॉल्स, और रीजन भी देना है। Every natural number is a whole number, तो ये एकदम ट्रू है, हंड्रेड परसेंट ट्रू है। डेफिनेशन इसीलिए पहले आपको लिखवा दिया गया। True since the collection of whole number is a collection of natural number. Whole number में सारे नेचुरल नंबर होते हैं, एक एक्स्ट्रा होता है जीरो। तो अगर ऐसे पूछा जाए कि every natural number is a whole number, तो ये ट्रू है। Every integer is a whole number, अब देखो इंटीजर की भी डेफिनेशन आपको लिखा दी गई। इंटीजर क्या होता है? Collection of all whole number, zero and negative of whole number, तो उसको इंटीजर कहते हैं। और क्वेश्चन क्या है? Every integer is a whole number, तो ये फॉल्स हो गया। And integer may be negative but whole number always positive. Whole number हमेशा पॉजिटिव होता है और इंटीजर निगेटिव पॉजिटिव कुछ भी हो सकता है, तो ये फॉल्स हो गया। Every rational number is a whole number, यहाँ पर भी प्रॉब्लम है, false. A rational number may be fraction but whole number may not be. Rational number में फ्रैक्शन, डेसिमल कुछ भी आ सकता है, जबकि होल का मतलब है तो होल नंबर हो वन टू थ्री फोर। अब जैसे सपोज करो one upon two rational number है, but one upon two is not a whole number. इतना पढ़ने के बाद आपको कुछ होमवर्क करना चाहिए। हमने यहाँ पर होमवर्क आपको दे दिया, केवल थ्री क्वेश्चन इससे करेंगे। अगर आपको इस क्वेश्चन करने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसका फिर से आपको पर्सनल समझा सकता हूँ। ओके, क्वेश्चन नोट कर लीजिए, थ्री क्वेश्चन पढ़ने के बाद जब तक आप उस उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन अपने आप नहीं कर पाएंगे तब तक आपको पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है। तुरंत का तुरंत जैसे एक एक्सरसाइज पढ़े उसके आधार पर आप दो तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा कोई बुक आपके पास हो या नेट से डाउनलोड करके लगाते जाएं, तभी आपको चेक होगा कि आपने जो पढ़ा वो समझ में आया या नहीं आया है। होमवर्क है वही चीज़ जो वहाँ पर है, यहाँ थोड़ा अच्छे से लिख दिया गया है। आपको भी एग्जाम में आंसर अच्छे से लिखना चाहिए, उससे दस परसेंट का फ़र्क अपने आप पड़ जाता है। Thanks for today's class. आज की क्लास के लिए धन्यवाद। आपको जितना पढ़ाया गया है आप उसको रिवाइज करें, फेयर कॉपी तैयार करें और सेफ रहें।